Welcome back to E learning with Heena ma'am channel. आज हम practice set 3 के साथ आए। अगर practice set 3 की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है उन विद्यार्थियों के लिए जो जीआईसी की वैकेंसी में जा रहे हैं, जो आपका GGIC की में जा रहे हैं या जो आपके जीडीसी में यानी आश्रम पद्धति वाले में जा रहे हैं। उसका 26 को है, याद रखिएगा। LT ग्रेड के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आने वाले टाइम में LT ग्रेड की वैकेंसी आपके सामने है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम practice set 3 को। उससे पहले आज का जो मोटिवेशन कोट जो आपको ऊर्जावान रखेगा तथा दूसरों से बेटर करने के लिए आपको प्रेरित करेगा, ठीक है। आपके, आपको क्या करना है कि आपके माँ बाप की फिक्र को आपको फ़क्र में बदल देना है। बस इस जुनून के साथ आप लगे रहिएगा, क्योंकि आप हार गए तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको जीतने नहीं दे सकती। तो इसको, इसलिए आपको हारना नहीं है, क्योंकि हम आपको हारने देंगे नहीं, ठीक है ना। थक कर बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। चलिए तो शुरू करते हैं हम अपना आज का practice set 3 को। और इसमें काफ़ी अहम क्वेश्चनों को लिया गया तथा उन क्वेश्चनों को भी रखा गया जिनमें आपको डाउट था। तो ऐसे विद्यार्थी जिन्हें क्वेश्चनों में डाउट था वो आज की श्रृंखला को अवश्य देखें, जिससे कि कोई भी डाउट पेपर टाइम में उनके साथ ना जाए। क्योंकि नेगेटिव मार्किंग कितनी है इसमें, 1/3 की नेगेटिव मार्किंग है, तो जहाँ डाउट हुआ वहाँ आप टिक नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए डाउट को कोई भी लेके ना जाए। आप सेशन के एंड में या सेशन में चलते हुए आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, कोई भी डाउट हो तो उसे क्लियर करने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि कोई भी डाउट हुआ तो वहाँ पे आप टिक नहीं कर पाएँगे, ये 100% है। क्योंकि 1/3 की मार्किंग क्या करती है, बच्चे के हाथ पकड़ लेती है, यानी वो चाहते हुए भी जिसमें उसे तुक्का लगाना उसको भी टिक नहीं कर सकता। चलिए शुरू करते हैं हम अपने practice set 3 की। और उससे पहले आपको बता दें कि जब भी हम लाइव होंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन जब आएगा जब आपने क्या कर रखा हो, चैनल को सब्सक्राइब कर रखा हो और बगल वाली जो बेल आइकन होती है उसको प्रेस कर रखा हो, जो बगल में घंटी होती है। तो आप क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार जुड़ रहे हैं, और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि लाइव सेशन में आप भी आ सकें और अपने सारे डाउटों को क्लियर कर सकें। चलिए तो शुरुआत करते हैं आप अपनी क्लास की, यानी practice set 3 की। तो उसमें पहला क्वेश्चन है, पारवार आपका है पारस्परिक भारतीय परिवार की विशेषता है। तो यहाँ पे कौन सी विशेषता है, तो आपकी है उपयुक्त सभी होती है। आपको पता है भारतीय परिवार पितृसत्तात्मक होते हैं, अमेरिका में मातृसत्तात्मक होते हैं, याद रखिएगा। संयुक्त होते हैं, संस्कारों तथा आदर्शों में प्राथमिकता होती है। नेक्स्ट चलते हैं, बालक और संवेगों की विशेषता नहीं है। तो आपकी जो राइट आंसर है वो है संवेग स्थायी प्रकृति, क्योंकि बच्चे के संवेग बदलते रहते हैं क्षण भर में। प्रसार शिक्षा किस प्रकार की पद्धति है, आ, ये आपके पीजीटी में भी आ चुका है, तो याद रखिएगा। व्यवहारिक पद्धति है और किस प्रकार का सिद्धांत है, तो सामाजिक सिद्धांत है, यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा।
सांख्यिकी महत्वपूर्ण है तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि उपयुक्त सभी के लिए, राज्य के लिए, अर्थशास्त्र के लिए, आर्थिक नियोजन के लिए, तीनों के लिए बताई जाती है। आपका है डायाफार्म है, ये बहुत आ चुका है तो आप गलती नहीं करके आएँगे, गर्भ निरोधक दवा है। नेक्स्ट चलते हैं, स्वस्थ संतान को जन्म देने के लिए उपयुक्त आयु की बात की जाए तो वह अठारह से अट्ठाईस साल होती है, तभी आयु की जो सीमा रखी गई है विवाह की वो अठारह के बाद रखी गई है, यानी अठारह साल कंप्लीट होने पर। ठीक है आ, इस पर सरकार क्या कर रही है अभी इसे बढ़ाने की कोई मतलब उसमें है, क्योंकि कोविड टाइम में क्या हुआ था कि एजुकेशन पर किसी ने ध्यान ना देकर ये देखा अठारह के हो गए शादी कर दो, क्योंकि कोविड टाइम में आ, कुछ रीजन थे आपके, कुछ भी सामाजिक हो भौगोलिक हो उनकी वजह से, तो इस पर इसलिए अब सरकार क्या करने जा रही है, अठारह को बढ़ाने जा रही है, जिससे कि एजुकेशन तो व्यक्ति की ग्रेजुएशन तो पूरी हो सके। किस रोग में रोगी की तिल्ली यानी पिल्हा बढ़ जाता है तो वो हमारा प्लेग। प्लेग बीमारी ऐसी थी, आपको बता दें सौ साल पहले आई थी भारत में, जैसे ही कोविड आया है उस तरह से। बंधता के लिए जिम्मेदार हो सकता है तो आपका कौन हो सकता है, दोनों में से एक होता है, अगर एक भी जिम्मेदार है तो भी ये हाँ नहीं होता है। ठीक है, तो ए तथा बी में से कोई एक। स्वच्छता का घनिष्ठ संबंध है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा स्वास्थ्य से। जनसंख्या शिक्षा जनसंख्या समस्या से संबंधित ज्ञान के प्रति चेतना है तो आपका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो हमारा है आपका वर वर्लेसन की। ठीक है, ये डेफिनेशन किसकी है, वर्लेसन की। नेक्स्ट चलते हैं, सांख्यिकी तथ्यों को देती है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा निश्चितता। आपका है संतुलन डिजाइन का वह सिद्धांत है जो शांति व संतोष का भाव देता है, यह कथन है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा क्रेग व रस का। पीलिया के रोगी के लिए लाभदायक है तो वो हमारा है गन्ने का रस। बाल सुरक्षा का स्वयंसेवी संगठन है तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा उपयुक्त सभी, यानी कस्तूरबा गांधी ट्रस्ट, भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी और United National Children's Emergency Fund यानी यूनिसेफ। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है तो इसे भूलिएगा नहीं, आपका है जनेवा में। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है वातायन या संवहन के कृत्रिम साधन है तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है निर्वातक पंखे। ठीक है, क्योंकि क्या पूछा जा रहा है, कृत्रिम साधन। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है आपका आपका सिक्रीटीन हार्मोन्स का कार्य है तो इनमें से कुछ नहीं है, ये याद रखिएगा, पिछले वाले प्रैक्टिस सेट में था तो इस बारे में भी लिया गया है क्योंकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। तो उपयुक्त में से कोई भी इसका कार्य नहीं है। हार्मोन से संबंधित PDF हम टेलीग्राम पर डाल चुके हैं, वो भी ऑथेंटिक PDF है तो आप परेशान ना हो, उसमें से दो या तीन क्वेश्चन आपको मिल जाएँगे।
किस ऊतक का निर्माण केवल गर्भावस्था में ही होता है? तो वो हमारा राइट आंसर है, वो है तंत्र का ऊतक का। नेक्स्ट चलते हैं, रुधिर में हानिकारक पदार्थों को छानकर कौन अलग करता है, यानी रुधिर से? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा वृक्क यानी किडनी, तभी तो इस पर लोड रहता है। आय बढ़ने के साथ साथ धनी वर्ग पर किस व्यय का प्रतिशत बढ़ जाता है? तो वो हमारा राइट आंसर है वह ये सभी का। कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको कॉमन हर प्रैक्टिस सेट में नजर आएंगे, तो उनका आने का रीजन ये होता है कि वो काफ़ी रिपीट हुए हैं काफ़ी बार। प्रसार विषय का प्रतिपादन हुआ है। आज हम जीआईसी के जितने अब तक पेपर करा दिए गए हैं उनको आपके सामने रख देंगे वीडियो के माध्यम से, प्लस उसकी PDF telegram channel पर डाल देंगे। प्रसार विषय का प्रतिपादन हुआ है तो राइट आंसर जो है वो है ग्रामीण जीवन के सर्वांगीण विकास के लिए। क्योंकि प्रसार का अर्थ ही यही है कि क्या हो उसका फैलाव ग्रामीण लोगों के लिए हो। वह पौष्टिक तत्व जो भोजन में बेकिंग पाउडर मिलाकर बन पकाने से नष्ट हो जाता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा प्रोटीन। मातृ एवं शिशु कल्याण केंद्रों का प्रमुख कार्य है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है माता एवं बच्चों को संक्रामक रोगों की रोकथाम करना। मलेरिया रोग किस जीव द्वारा फैलता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है मादा एनोफिलीज। नेक्स्ट चलते हैं। गोबर का सर्वोत्तम उपयोग है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है बायोगैस बनाना। वह हार्मोन जो हृदय की धड़कन तथा रक्त के बहाव को बढ़ाता है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है ये सभी। बाल मृत्यु की समस्या को उचित समाधान है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा स्वस्थ घर। कोशिका के जीवन का मूल आधार है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा केंद्रक। याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे जीव द्रव्य भी दे दिया है पहले ऑप्शन में। सर्वप्रथम रेयॉन का इतिहास किसने तैयार किया? तो आपका ट्वेंटी नाइन का जो राइट आंसर है वो हमारा काउंट हिलेरे की चार्डोनेट ने। नेक्स्ट चलते हैं, राष्ट्रीय बचत पत्र किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है पोस्ट ऑफिस। आपके वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है, ये आ चुका है आपके आपके पीजीटी में अभी वाले 2021 में, तो वो है हमारा नेफ्रॉन। शिशु को पूरा आहार देना चाहिए, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा चार माह में, चार माह से। आपका टिटनेस रोग के लिए लगाए जाने वाला टीका होता है, तो यहाँ पे याद रखिएगा वो होता है ए टी एस।
बोझ पदार्थों को कौन सा जीव नष्ट करता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा ये सभी जीवाणु, आपका यीस्ट और आपका है मोल्ड। अधिक मात्रा में जल शुद्धिकरण के लिए कौन सा रासायनिक पदार्थ उत्तम रहता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा क्लोरीन। नेक्स्ट चलते हैं। वायु के प्रमुख भाग किस निष्क्रिय गैस का होता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमें देखना है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा नाइ-, नाइट्रोजन। कौन सा रक्त सर्व सर्व सर्वग्राही कहलाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा वर्ग ए बी सबसे ले सकता है। वस्त्रों का राजा किसे कहा जाता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो रहेगा यहाँ पे वस्त्रों का राजा की बात की जाए तो कपास रहता है, वस्त्रों की रानी की बात की जाए तो रेशम रहती है। याद रखिएगा, भूलना नहीं, क्योंकि बहुत जगह वस्त्रों का राजा आपको रेशम मिलेगा, पर वस्त्रों का राजा रेशम नहीं है, कपास है। और वस्त्रों की रानी की बात की जाए तो वो आपकी रेशम है। आवश्यकता मनुष्य की वह इच्छा है जिसकी पूर्ति के लिए उसके पास पर्याप्त होना चाहिए। तो यहाँ थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है? साधन, क्योंकि साधन के बिना व्यक्ति की आवश्यकताएँ पूरी नहीं हो सकती। व्यायाम करने से पहले व्यक्ति को खाना चाहिए, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है कुछ नहीं खाना चाहिए। कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे ही मिलेंगे जिनके आंसर आप पढ़कर भी दे सकते हैं। निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को किस प्रकार का चश्मा पहनना चाहिए? तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है अवतल। वक्र रेखाएँ होती हैं, तो यहाँ पे 42 का जो राइट आंसर है वो है घुमावदार। जनसंख्या वृद्धि क्रम आपका मा, आपका माल्थस के अनुसार है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारे ज्यामितीय क्रम। बीज वाला तंतु है, तो यहाँ पे जितने भी दिए गए हैं उनमें से बीज वाला जो तंतु की बात की जाए तो आपका कपास होता है, क्योंकि कपास में बिनौने निकलते हैं इस टाइप के गोले गोले, उनके ऊपर आपका इस तरह से रुई भरी होती है। और अगर इसके फूल की बात की जाए तो कुछ इस तरह की इसमें गांठें बनती हैं जिन्हें अनुप्रस्थ गांठें कहते हैं। और आप याद रखिएगा जो रेशम है उसमें क्या है, सेरेसिस नामक गम निकलता है, उसके जब उसे रेशम के धागे को अलग करते हैं तब। कौन सी पाचन या फिर ये कहें कि जो रेशम का कीड़ा है वो अपने मुँह से रेशम के साथ सेरेसिस नामक गम निकालता है। कौन से पाचन ग्रंथि अधिक मदिरा का सेवन करने से नष्ट हो जाती है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यकृत ग्रंथि, लीवर डैमेज हो जाता है मदिरा पीने वालों का। प्रसार शिक्षा का मुख्य अंग है, तो यहाँ पर 46 का जो राइट आंसर है वो हमारा रहेगा प्रसार शिक्षा का जो मुख्य अंग की बात की जाए तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हम, हमारा रहेगा उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उत्सर्जन स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में नहीं होता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो है ग्लूकोज का। प्रेम विवाह का आपका परंपरागत नाम क्या है? तो यहाँ पे फोर्टी एट का जो नाम है वो है प्रजापत्य विवाह। परंपरात्मक नाम जो यानी परंपराओं से चला रहा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। रंगों की सही पहचान ना कर पाने का दोष कहलाता है। तो यहाँ पे जो फोर्टी नाइन का राइट आंसर है वह है वर्ण अंधता, क्योंकि इसमें क्या होता है कि रंगों में अंतर नहीं कर पाते। परिवार नियोजन का पुरुष द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला साधन है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा निरोध। नेक्स्ट चलते हैं। गृह व्यवस्था एक प्रक्रिया है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारी मानसिक मानी जाती है। सांख्यिकी वृद्धि करती है तो आपका 52 का जो राइट आंसर है व्यक्तिगत अनुभव व ज्ञान में। मृदा को दूषित करने में सर्वाधिक योगदान किसका होता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा ये सभी का, घरेलू अपमार्जन का, प्रदूषित जल का और प्रदूषित वायु का। हिंदू विवाह का क्या उद्देश्य है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे ये सभी। प्लास्टिक रेशा है तो आपका नेक्स्ट जो राइट आंसर है वो हमारा है आर्लोन। विषाणु द्वारा फैलने वाला रोग है तो 56 का जो राइट आंसर है वो है ये सभी, यानी छोटी माता, खसरा और चेचक। ये हम पिछले प्रैक्टिस सेट में भी करा चुके हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका है मुसलमानों में अस्थायी विवाह कहलाता है तो आपका 57 का जो राइट आंसर है वो हमारा मुतहा। अर्थशास्त्र में बाजार शब्द का अभिप्राय है तो आपका 58 का है एक वस्तु का बाजार। नेक्स्ट चलते हैं। कपड़ा काटने के लिए कैंची की लंबाई होनी चाहिए लगभग, तो आपका 59 का जो राइट आंसर है वो हमारा है 20 से 25 सेमी की। दहेज निरोधक अधिनियम यानी 1961 को कब संशोधित किया गया? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है 1984। नाक के किसी भाग में सफेदक कोशिकाएँ तंत्रिका सूत्रों के द्वारा मस्तिष्क में अपना संपर्क बनाए रखती हैं, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है पृष्ठ भाग। हमें सदैव श्वास लेनी चाहिए, तो यहाँ पे राइट आंसर है वो है नाक से। आपका उत्तम गृह सज्जा के लिए अनिवार्य है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा अभिरुचि व सौंदर्य बोध।
सांख्यिकी अध्ययन करती है तो यहाँ पर सिक्सटी फोर का जो राइट आंसर है संख्यात्मक तथ्यों का। निम्नलिखित में से दृश्य सामग्री का साधन क्या है तो आपका सिक्सटी फाइव का जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे फ़िल्म स्लाइड और आपका है फ्रेनल फ्लेनल ड्राफ्ट। नेक्स्ट चलते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप क्या करें कि इसके जो PDF है विद आंसर आपको telegram channel पर मिल जाएगा। गृह व्यवस्थापन का नियंत्रण कार्य है तो आपका सिक्सटी सिक्स का जो राइट आंसर है वो हमारा है ये सभी। यूनिसेफ का मुख्यालय, मुख्य कार्यालय स्थित है तो यहाँ पे सिक्सटी सेवन का जो राइट आंसर है वो हमारा न्यूयॉर्क में। शैशवावस्था में लोगों से बचाव का प्रमुख उपाय यानी रोगों से बचाव का प्रमुख उपाय है तो आपका सिक्सटी एट का जो राइट आंसर है वो हमारा टीकाकरण। घर के कूड़े को एकत्र करना चाहिए तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कूड़ेदान में। कुछ इस तरह के क्वेश्चन होंगे जिन्हें आपको पढ़ना भी नहीं है, आप देखते हुए उन्हें टिक कर देंगे। तो एग्जाम में वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है, बस इतना याद रखिएगा। नियमित व्यायाम करने से शरीर बनता है तो जो राइट आंसर है वो हमारा क्रियाशील व स्वस्थ। फेफड़ों की संरचना होती है तो इकहत्तर का जो राइट आंसर है स्पंजी, बहुत बार पूछी जा चुकी है। आपस आप उपास्थि किस पदार्थ से बनती है तो आपका सेवेंटी टू का राइट आंसर कोडिन से। बाल बालक बालिकाओं में पाए जाने वाला सामाजिक अंतर है तो आपका थर्टी थ्री का राइट आंसर है वो हमारा आचरण में। हेपेटाइटिस बी वैक्सीन की तीसरी खुराक दी जानी चाहिए तो राइट आंसर जो है हमारा पहली खुराक के छह माह बाद। तम्बाकू का अधिक सेवन करने से हो जाता है तो सेवेंटी फाइव का जो राइट आंसर है वो हमारा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट चलते हैं। सांख्यिकी का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है तो आपका सेवेंटी सिक्स का जो राइट आंसर है वो है गणित का विशेष ज्ञान रखने वाले व्यक्तियों के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं। वैवाहिक जीवन की सफलता के लिए आवश्यक है तो आपका सेवेंटी सेवन का जो राइट आंसर है वह पत्नी पत्नी में उचित सामंजस्य होना। रोगी की अवस्था में आहार व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य नहीं है तो सेवेंटी एट का जो राइट आंसर है वो हमारा है स्वादिष्ट भोजन देना। शरीर में शरीर व मस्तिष्क के पूर्ण रूप से कार्य करने की अवस्था कहलाती है तो सेवेंटी नाइन का जो राइट आंसर है पूर्ण स्वस्थ स्वास्थ्य। नेक्स्ट चलते हैं। आपका भूमिगत जल में पाए जाने वाला लवण जो चर्म रोगों को दूर करता है वह है तो आपका जो अस्सी का राइट आंसर है वह है गंधक। रक्त की शुद्धि किस अंग में होती है तो आपका इक्यासी का जो राइट आंसर है वो हमारा फेफड़ों में।
श्वसन की संपूर्ण क्रिया में कितना समय लगता है? तो आपका 82 का जो राइट आंसर है वो हमारा चार सेकंड। खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियाँ पाई जाती हैं? तो आपका 83 का जो राइट आंसर है वो हमारा 22। डीएनए है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है न्यूक्लिक अम्ल। शरीर की सूक्ष्मतम क्रियात्मक इकाई है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कोशिका। नेक्स्ट चलते हैं। सूर्य की धूप से, तो हमें सूर्य की धूप से क्या मिलता है? तो वो हमारा राइट आंसर जो है वो हमारा उपयुक्त सभी। विटामिन डी मिलता है, संक्रमण को दूर भगाती तो त्वचा रोग नहीं होते। राष्ट्र के स्वास्थ्य राष्ट्र के स्वास्थ्य व भलाई से संबंधित दो प्रमुख चीजें हैं, परिवार नियोजन, दूसरा पौष्टिक आहार। यह कथन किसका है? तो 87 का जो राइट आंसर है यह कथन है इंदिरा गांधी का। ठोस पूरक भोज्य पदार्थ नहीं है तो आपका 88 का है दूध। इस बार आया था कि इसमें से शुद्ध तरल पदार्थ नहीं है तो वो चाय थी, क्योंकि चाय को शुद्ध तरल पदार्थ में रखा नहीं जाता। चावल तथा दाल बार बार धोने से उनमें नष्ट होने वाला पौष्टिक तत्व है तो आपका है विटामिन बी समूह। सामान्य हीमोग्लोबिन का स्तर होता है तो आपका नब्बे का जो राइट आंसर है वो हमारा है ती आ, ये हीमोग्लोबिन का भी आ चुका है तो ये तेरह से पंद्रह। आप हमें बताएँगे कि कौन सा पौष्टिक तत्व है जो गर्म करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है। आपका है साइकोवैक्सु आपका है साइकोसेक्सुअल सिद्धांत के प्रतिपादक हैं तो आपके साइकोसेक्सुअल सिद्धांत जो है यानी मनोवैज्ञानिक कौन है तो वह फ्रायड ने दिया है ये। नेक्स्ट चलते हैं। किस विद्वान ने एक विवाह को ही विवाह का आदि स्वरूप माना है? तो वह हमारा 92 का जो राइट आंसर है वो हमारा मैकाइवर ने। वह शारीरिक कारक जो व्यक्तित्व को प्रभावित करता है तो आपका 93 का जो है वो हमारा ये सभी। जो उपभोक्ता अपना अहित व शोषण होने पर आवाज़ उठाते हैं उनको कहते हैं तो राइट आंसर है सचेत उपभोक्ता। मानव के मस्तिष्क कोश की अस्थियाँ आपस में किस प्रकार की संधि से जुड़ी रहती हैं? तो 95 का जो राइट आंसर है वह है चल संधि। किस कारण से मनुष्य मादक पदार्थों का अभ्यस्त हो जाता है? तो 96 का जो राइट आंसर है वो हमारा ये सभी।
शरीर में त्वचा के नीचे व अस्थियों के ऊपर पाई जाती है तो 97 का जो राइट आंसर है मांसपेशियाँ। हमें बचना चाहिए तो 98 का राइट आंसर है मादक पदार्थों से। आपका है माल्थस के अनुसार जनसंख्या की प्रत्येक वृद्धि होती है तो 99 का जो राइट आंसर है हानिकारक। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी जनसंख्या गणना चल ही रही है। आवश्यकता पूर्ति ना हो पाने के कारण उत्पन्न दुख क्या कहलाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है हमारा भग्नाशा। भग्नाशा क्या होती है? किसी भी व्यक्ति की इच्छा की पूर्ति ना होने पर जो उत्पन्न उसके संवेग होते हैं वही भग्नाशा होती है। तो ये PDF आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगी। तो I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तथा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा कि आपका जहाँ आजमगढ़ है क्या वो सेंटर चेंज हुआ है, आपको पता है, या फिर आप जाने को तैयार हैं। ओके, कुछ स्टूडेंट इसमें क्वेरी कर रहे हैं तो आप ये अवश्य बताइएगा। चलिए आज के सेशन में बस इतना ही। नेक्स्ट में फिर मिलेंगे अपने टॉप हंड्रेड क्वेश्चनों के साथ, और प्लस हम जीआईसी के जितने भी एग्जाम हो चुके हैं उनके क्वेश्चनों के साथ आपके सामने जल्द ही आएंगे। तो तब तक के लिए बस धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।